नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज मैं आपको शरीर में तिल और उनके शुभ अशुभ फल बताने जा रही हूँ। video dekhne se pahle aapse nevaden hai कि mere channel ko subscribe Karen और agar aapko hamari video acchi lagi ho तो please like Karen. चलो दोस्तों, video की शुरुआत करते हैं। समुद्र शास्त्र के अनुसार शरीर पर प्रत्येक तिलों का अपना एक अलग महत्व होता है। शरीर पर अलग-अलग जगह तिल होने का अलग-अलग फल होता है। शरीर के मौजूद इन तिलों का व्यक्ति के स्वभाव और भविष्य पर सीधा प्रभाव पड़ता है। शास्त्रों के अनुसार व्यक्ति के शरीर के तिलों को व्यक्ति के स्वभाव के बारे में काफ़ी कुछ जान सकते हैं। हमारे शरीर में कुछ स्थानों पर तिल होना धनवान होने का संकेत देता है। आज हम आपको उन्हीं खास तिलों के बारे में बताने जा रहे हैं जो व्यक्ति को धनवान और सौभाग्यशाली होने का संकेत देते हैं। नाभि पर तिल होना, नाभि पर तिल होना, नाभि के या नाभि के आसपास तिल होना, यह व्यक्ति को सफलता के साथ धनवान बनाने का संकेत देता है। पीठ पर तिल का होना, जिस व्यक्ति के पीठ पर तिल होता है वह रोमांटिक स्वभाव का होता है और उन्हें कभी भी पैसों की कमी नहीं होती। इनके पास इनकी ज़रूरत का पर्याप्त पैसा होता है और पैसों की कमी के कारण इनका कोई भी कार्य नहीं रुक सकता। के आसपास तिल होना काफ़ी शुभ माना गया है। शास्त्रों के अनुसार जिसके भूमि में तिल होता है उनका दाम्पत्य जीवन काफ़ी खुशहाल रहता है और इन्हें अपने परिवार का पूरा सहयोग प्राप्त होता है और इनके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती। ठोड़ी पर तिल होना, शास्त्रों के अनुसार ठोड़ी पर तिल होना अति शुभ माना जाता है। जिस व्यक्ति की ठोड़ी पर तिल होता है उन्हें कभी धन की कमी नहीं होती। इनके जीवन में हमेशा ही धन का साधन बना रहता है, जिसके कारण इनका कोई भी कार्य नहीं रुकता। आँखों के नीचे या आँखों के आसपास तिल होता है वह कम बोलने वाले और रहस्यमय स्वभाव के होते हैं। इन्हें समझ पाना आसान नहीं होता। ये किस्मत से ज़्यादा मेहनत पर विश्वास रखते हैं और जीवन में इनको सफलता अपनी ही मेहनत से मिलती है। हथेली पर तिल होना, समुद्र शास्त्र के अनुसार हथेली पर तिल होना अति शुभ माना जाता है। अगर तिल मुट्ठी बंद करें और तिल मुट्ठी में बंद हो जाए तो तिल को अति शुभ माना जाता है। ऐसा व्यक्ति लक्की माना जाता है। ऐसे व्यक्ति हर भौतिक सुखों का आनंद लेते हैं। जीवन में इनको सभी कार्य आसानी से हो जाते हैं। पैर के अंगूठे पे तिल होना, जिस व्यक्ति के पैर के अंगूठे में तिल होता है तो वह अति शुभ होता है। उस व्यक्ति को परिवार में यश, मान और प्रतिष्ठा मिलती है। ऐसे व्यक्ति अपनी मौज मस्ती, घूमने फिरने में खूब ऐश करते हैं और काफ़ी धनवान होते हैं। जिस व्यक्ति के अनामिका उंगली में तिल होता है वह समुद्र शास्त्र के अनुसार वह व्यक्ति धनवान और यशस्वी बनता है। इस स्थान तिल होने पर व्यक्ति कलावान बनता है और अपनी कला से धन अर्जित करता है और अपनी जबान के पक्के होते हैं और इसी गुण के आधार पर मान, प्रतिष्ठा और यश प्राप्त करते हैं। इन्हें जीवन में शीघ्रता से सफलता प्राप्त हो जाती है और इसी सफलता से अपने जीवन में चार चांद लगा देते हैं। जिन महिलाओं की तर्जनी उंगली में तिल होता है वह परिपूर्ण उन्नति प्राप्त करती है। अपने कर्म उन्नति के आधार पर धन अर्जित करती है और जीवन में भौतिक सुखों की प्राप्ति करती है। जिस व्यक्ति के सीधे हाथ की तर्जनी उंगली पर तिल होता है उनके गुप्त शत्रु ज़्यादा होते हैं और जीवन में शत्रुओं का सामना करना पड़ता है।